हालो वीवर्स मैं हूँ आनंद और आपका स्वागत है हमारे चानल पटना ब्लॉगर्स में और हर बार की तरह फिर से मैं आपको बहुती बड़िया बहुती सांदार से टॉपिक पे वीडियो बना करके दिखाने लेके जारा हाल तो वीवर्स मैं आपको बताया था कि बिहार में बहुत सारी फैक्टरीज है जिनकी जानकरी आपको बाकी लोग नहीं देंगे या इनकी जानकरी जो है आपको मीडिया का कोई न्यू चैनल आपको नहीं देगा क्योंकि मेडिया हमेशा ही बिहार को बंदाम करने के कोसिस में लगा रहता है आज मैं आपको इस वीडियो के थुरू आपको दिखाने लेके जा रहा कैसे बिहार में 300 करूर रुपे की लागत से बेटा में एक बहुती शांदार सा जो है बिटानिया बिस्किट का फैक्टरी खुल चुका है बिटानिया इन्ट्रिज लिमिटेड ने 300 करूर रुपे की लागत से बेटा में एपना बहुती बड़ा एक फैक्टरी खुल दिया है जहांपे बिस्किट बनाने का काम होता है यही खबर है इसको कि मैं आपको इस वीडियो के तुरू दिखाने लेके जा रहा है मैं आपको बता दूँ क्या खबर है लगभग जो है तीन सो करोड के निवेस से बिटानिया इंडस्ट्रिज लिमिटेट को सिकंदरपूर बहिटा में बिस्किट और बेकरी उत पादम के लिए 5 एकर जमीन दी गई थी जहां पर अपकाम सुरू हो गया है यहां पर 2500 से अधिक लोगों को रोजगार भी मिलने की समभावना है कंपनी को सिकंदरपूर बहिटा में 7.7 एकर जमीन बियाडा ने आवंटित किया है और यहां पर काफी लोगों को रोजगार मिलने की उम्मीद है और कंपनी ने अपना काम्या सुरू कर दिया और यह जो है बीजेपी और जेडियू के गटबंधन सरकार में यह फासला लिया गया था जब बिहार के उद्योग मंतरी साहनमाज हुशान थे तो यही ख़बर थी अब मैं आपको बताने जा रहा है कि यह फैक्ट्री जो है अब अपना काम इसने करना सुरू कर दिया है और फैक्ट्री बन के त्यार हो गई है अब आप देख पाएंगे इस वीडियो के थुरू कि कैसे काम हो रहा है अगर वीडियो चलगा तो प्लीज वीडियो को लाइक अटानी भूलेंगे वीडियो को अपने फ्रेंग्स का शेयर भी करेंगे और चैन को सब्स्राइब करेंगे ताकि हम यह हुए आसे ही और नयने इंडस्ट्रियल यूनिट्स या इंडस्ट्रीज की खबर आपको अपने वीडियो के माधम से देते रहे